हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए व्रत में बनने वाली स्पेशल lauki ki barfi. सावन का महीना चल रहा है, अक्सर लोगों के व्रत होते हैं, तो आप इस तरह से lauki ki barfi बना करके व्रत में खा सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है lauki ki barfi बनाने का। इस lauki ki barfi को बनाने में ना ही हमें लौकी को कद्दूकस करने का झंझट है, ना ही दूध और मावे की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से और सिंपल तरीके से इसको हम बना करके तैयार करेंगे, फिर भी बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार होगी। तो चलिए बनाते हैं lauki ki barfi. यहाँ पर हमने एक किलो ताज़ी लौकी ले ली है और इसको पानी से अच्छे से धो लिया है। अब इसको हम इस तरह से छील लेंगे। बर्फ़ी बनाने के लिए हम लौकी को कद्दूकस नहीं करेंगे, यहाँ पर हम इस तरह से इसको काट लेंगे। इस तरह से ये बर्फ़ी माउथ मेल्टिंग बनेगी। यहाँ पर ये सॉफ्ट लौकी है तो हमने इसी तरह से ले ली है। यदि लौकी में बीज पड़ गए हों तो आप उन बीजों को निकाल दें और इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। हमने सारी लौकी को काट करके तैयार कर लिया है। अब एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें लौकी को डालेंगे और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। इस तरह से हमने पूरी लौकी का पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। अब कढ़ाई में हम इस तरह से पेस्ट को डाल देंगे। अभी इसमें हम घी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, इसी तरह से इसको पकाएँगे। यहाँ पर हमने ले ली है एक कटोरी मलाई, करीब चार से पाँच चम्मच है ये फ्रेश मलाई है। इसको भी हम इसी तरह से डाल देंगे क्योंकि इसमें हम बिल्कुल भी दूध का यूज़ नहीं कर रहे हैं, मलाई का यूज़ कर रहे हैं। अब इसको हम इसी तरह से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसको हम पका लेंगे। इस तरह से जो बर्फ़ी बनेगी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इसको हम कवर करके पकाएँगे क्योंकि ये काफ़ी अभी उछल कूद करेगी इसमें, तो इस तरह से हम कवर कर देंगे जिससे कि जो छींटे निकले वो बाहर ना आए। इस तरह से बीच-बीच में इसको हम चेक करते रहेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और इसी तरह से बीच-बीच में ढक्कन हटाते हुए चला लेंगे और इस तरह से फिर से कवर कर देंगे। चार से पाँच बार इस तरह से करेंगे। इतने में ही आप देखेंगे कि इसका पानी अच्छे से सूख गया है। गैस के फ्लेम को मीडियम करेंगे और लगातार इसी तरह से हम चला लेंगे। इसमें अभी काफ़ी पानी है तो अब खुले में इसको हमें पकाना है थोड़ा। तो इस तरह से अब इसमें हम मिलाएँगे चीनी। तो यहाँ पर हमने वन थर्ड कप चीनी मिला दी है। मीठा आप अपने स्वाद के अनुसार रखें, कम या ज़्यादा जितना भी पसंद हो आपको। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम खुले में पकाएँगे जिससे कि इसका जो मॉइस्चर हो वो अच्छे से उड़ जाए। एक चुटकी इसमें हम ग्रीन फूड कलर मिला रहे हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, यदि आप व्रत में बना रहे हो घर में तो आप बिल्कुल ना मिलाएं। ये तो हम वीडियो बना रहे हैं इसलिए हमने मिला दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी तरह से हम पका लेंगे। अब इसमें हम टेस्ट के लिए मिला देंगे हरी इलायची का पाउडर। यहाँ पर हमने फ्रेश इलायची को कूट कर डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर हम मिला लेंगे एक कटोरी नारियल का बुरादा। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है, इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा और टेस्ट भी आएगा। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जब इस तरह से आप lauki ki barfi बनाएँगे तो हमेशा इसी तरह से बनाएँगे, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अब यहाँ पर हम मिला रहे हैं मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर हमने दस रुपये वाली जो मार्केट में पैकेट मिलती है वो यहाँ पर ली हैं दो पैकेट। और इसको हमने इस तरह से आधी कटोरी किया है और आधी कटोरी मिल्क पाउडर इस तरह से हम इसमें मिला रहे हैं। इसमें हम बिल्कुल भी मावे का यूज़ नहीं कर रहे हैं, मिल्क पाउडर का यूज़ कर रहे हैं। बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसको हमें बढ़िया से चार से पाँच मिनट अच्छे से पका लेना है, जब तक ये अच्छे से डो के रूप में ना आ जाए। तो यहाँ पर हम एक चम्मच मिला देंगे देसी घी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी को हम लास्ट में मिलाएँगे, जिससे कि lauki ki barfi में बढ़िया सी शाइनिंग आए और ये अच्छे से पक जाए। और ये देखिए, इस तरह से जब आप लास्ट में मिलाएँगे तो ये बढ़िया सा डो का रूप ले लेगी और इस तरह से कढ़ाई छोड़ देगी। तीन से चार मिनट इसी तरह से इसको हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। और ये देखिए बढ़िया डो का रूप ले लिया है, बैटर तैयार हो गया है बर्फ़ी का। अब यहाँ पर हम एक ट्रे या कोई प्लेट या थाली ले लेंगे जिसमें इसको हम जमाएँगे। हल्का सा इसमें देसी घी लगा देंगे, ऑयलिंग कर लेंगे इसको और इस तरह से इसको हम फैला लेंगे। ये तरीका lauki ki barfi बनाने का बहुत ही सिंपल है, ना ही लौकी को कद्दूकस करने का झंझट है, ना ही ज़्यादा समय लगेगा। और इस तरह से ये अच्छे से सेट हो गई है। अब इसमें हम लगा देंगे चांदी का वर्क। ये ऑप्शनल है, हमारे पास था तो हमने लगा दिया, यदि आपके पास ना हो तो स्किप कर सकते हैं। इसको हम इस तरह से लगा देंगे, देखने में ये अच्छी लगेगी थोड़ी सी। अब इसको हमें इसी तरह से ठंडा होने देना है, तो हम इसको चार से पाँच घंटे के लिए सेट होने के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। ये देखिए बढ़िया से ये ठंडी हो गई है, नॉर्मल हो गई है और जम गई है। अब आप अपने मन चाहे आकार में इसको कट कर लें। हमने इस तरह से स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट से। हमने यहाँ पर बादाम से डेकोरेट किया है। आप इसमें अपने मनचाहे ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देंगे। अब हम चेक करेंगे कितने बढ़िया से सेट हो गई है। और ये देखिए हमारी lauki ki barfi बनकर के तैयार है। बहुत ही बढ़िया लग रही है देखने में। जितनी ये देखने में बढ़िया लग रही है, खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है। बिना दूध बिना मावे की बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी बन करके हमारी तैयार हुई है। अच्छे से सेट होने के बाद इस तरह से हम इसको प्लेट में डेकोरेट कर लेंगे और व्रत में आप इसको खाएं, बहुत ही पसंद आएगी सबको। अब आपको हम दिखाएंगे कितनी बढ़िया बनी है। एकदम सॉफ्ट lauki ki barfi बन करके तैयार हुई है। इस तरह से कम समय में एकदम माउथ मेल्टिंग बर्फ़ी बन करके हमारी ये तैयार हुई है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.